Bharat की धरती पर बहुत जल्द बुलेट ट्रेन दौड़ेगी, जिसका ट्रायल राजस्थान में किया जाएगा। राजस्थान में देश का पहला बुलेट ट्रेन ट्रायल ट्रैक बनकर लगभग तैयार हो चुका है। पहले फेज का काम सितंबर में पूरा होगा, जिसके बाद 230 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से बुलेट ट्रेन का ट्रायल किया जा सकता है। करीब 60 किलोमीटर लंबा ये रेलवे ट्रैक सांभर झील के बीच से निकाला गया है। ये वही ट्रैक है जहां अंग्रेजों ने जयपुर जोधपुर के लिए लाइन बिछाई थी, लेकिन 50 साल से ये लाइन मिट्टी में दब चुकी थी, जिसको रेलवे ने सैटेलाइट की मदद से इसे ढूंढा और नया नेटवर्क तैयार किया। ट्रैक में अलग अलग स्ट्रक्चर जैसे पुल, अंडरब्रिज, ओवरब्रिज बनाए गए हैं। इन स्ट्रक्चर से बुलेट ट्रेन को गुजार कर स्पीड का ट्रायल किया जाएगा। ये देश का पहला डेडिकेटेड ट्रैक होगा जहां पड़ोसी देश भी अपनी ट्रेनों के ट्रायल करवा सकेंगे। भविष्य में इस ट्रैक पर हाई स्पीड, सेमी स्पीड सहित मेट्रो ट्रेन का ट्रायल भी किया जाएगा। ट्रैक को हर तरीके से बनाया गया है। ये ट्रैक घुमावदार होगा, पुल के ऊपर से ट्रेन निकलेगी। इतना ही नहीं, पानी के नीचे भी टनल बनवाकर ट्रेन को चलाया जाएगा। डेडिकेटेड टेस्ट ट्रैक बनाने में रेलवे के अलग अलग डिपार्टमेंट की डेडिकेटेड टीम ग्राउंड पर है। इसमें NWRD की टीम के साथ electric department, signal department, civil engineer की टीमें शामिल हैं। अब बात करते हैं आखिर इस ट्रैक को कैसे बनाया गया। पूरे ट्रैक पर करीब 137 अंडरपास और छोटे बड़े ब्रिज हैं। आजादी से पुराना ट्रैक मिट्टी में दब चुका था। गूगल से खोजी जमीन। आजादी से पहले जयपुर से जोधपुर के बीच ट्रेन का यही रूट हुआ करता था। इस ट्रैक के जरिए अंग्रेज नमक का व्यापार करा करते थे। आजादी के बाद 70 के दशक में रेलवे ने जोधपुर के लिए अलग रूट बनाया था। पुराना ट्रैक पिछले 50 सालों में जमीन में दब गया था। अधिकांश हिस्सों पर अतिक्रमण हो गया था। अंग्रेजों के समय बनाए रेलवे कार्यालय भी मिट्टी में दब गए थे। जोधपुर मंडल से पुराना रूट चार्ट निकलवाया गया। DGPS यानी कि डिफरेंशियल ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम से सैटेलाइट सर्वे करवाया। जब जमीन मिल गई तो अवैध नमक की क्यारियां हटवाकर खुदाई की। तब रेलवे के पुराने ट्रैक आदि निकले थे। इस पर रेलवे की टीम ने सैटेलाइट से ही मार्किंग की और काम शुरू किया। ट्रैक के लिए रेलवे को करीब 8 गांवों से कुछ जमीन ही लेनी पड़ी। भविष्य में राजस्थान में बुलेट ट्रेन चलाने को लेकर सर्वे भी हो चुका है। दिल्ली से अहमदाबाद तक चलने वाली इस ट्रेन के 9 स्टेशन राजस्थान में होंगे। 875 किलोमीटर लंबे ट्रैक में से करीब 657 किलोमीटर का ट्रैक 7 जिलों यानी कि अलवर, जयपुर, अजमेर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर और डूंगरपुर से होकर गुजरेगा, जिससे पर्यटकों को भी काफी फायदा होगा। Bureau report, Navtej TV.